नमस्कार, मैं दीपक स्वागत करता हूं आपका GYAN LEARNERS पर। स्टूडेंट, इस वीडियो में हम देखेंगे आपका class 12 maths में चैप्टर नंबर 7 चला आपका Integrals. ठीक है स्टूडेंट, इसमें एक्सरसाइज 7.6 कर रहे थे और आपको याद होगा इन क्वेश्चन में हम क्या कर रहे थे, Integral by parts कर रहे थे। ये वाली थी एक्सरसाइज 7.6 और आपको पिछली वीडियो में स्टूडेंट में क्वेश्चन नंबर 10 तक आपको कंप्लीट बता चुका। आज हम कर रहे हैं यहाँ से क्वेश्चन नंबर 11 से, और आप I hope आपको फॉर्मूला भी पता होगा, पिछली वीडियो में आपने फॉर्मूला देखा होगा कि भाई इंटीग्रल, Integration by parts का फॉर्मूला ये होता है। देखिए Integration by parts के दो फंक्शन है, एक एफ ऑफ एक्स और एक जी ऑफ एक्स। ठीक है, एफ एक्स और जी एक्स। तो फॉर्मूला आपको ये अच्छी तरह से मालूम होगा जो कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताई थी कि एफ एक्स पहला फंक्शन इंटीग्रल होगा जी एक्स, फिर डेरिवेटिव होगा फर्स्ट फंक्शन का, इंटीग्रल होगा सेकंड फंक्शन का, और इस पूरे का भी क्या करना है, फिर इंटीग्रल करना है। तो यही फॉर्मूला इसमें लगते हैं, आपको पता है। ठीक है स्टूडेंट, तो देखिए क्वेश्चन नंबर 11 हम शुरू कर रहे हैं। X cos inverse x upon में है under root one minus x square. तो सबसे पहले let I equal to I for integral, ठीक है, इंटीग्रेशन कर रहे हैं भाई, इंटीग्रेशन का सिंबल बना दिया और डीएक्स लगा दिया। स्टूडेंट करने के तरीके दोस्तों कई सारे हैं, ठीक है, लेकिन मैं आपको सिंपल वे में बताता हूं कि आपने इसमें करना क्या है। देखिए इसमें लेट कर लीजिए स्टूडेंट, एक काम कीजिए, इसमें लेट कर लीजिए कि आपको जो कॉस इनवर्स एक्स दिखाई दे रहा है ना, कॉस इनवर्स एक्स, इसकी जगह ना सिंपल सी बात है, आप टी ले लीजिए। क्या ले लीजिए, टी, टी ले लो या थीटा ले लो, कोई प्रॉब्लम नहीं, एक ही बात है। अब स्टूडेंट यहाँ पे क्या करेंगे, इसका आप, अ, क्या करते हैं, डेरिवेटिव करते हैं ना, विथ रिस्पेक्ट टू एक्स। तो इसका कॉस इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, माइनस का one upon under root one minus x square. ठीक है स्टूडेंट, इधर टी का with respect to x d t upon d x हो जाएगा। ठीक है जी, डी एक्स को उधर ले जाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, तो ये हो जाएगा d x upon under root one minus x square, और जो नेगेटिव है ना इधर डी टी को दे दो, माइनस का डी टी, इधर ये तो बचेगा डी एक्स इधर हो गया ना, ये माइनस डी टी। ठीक है स्टूडेंट, तो d x upon under root दिख रहा है आपको, वन माइनस एक्स स्क्वायर की जगह क्या रख देंगे आप, माइनस का डी टी रख देंगे, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए स्टूडेंट। ठीक है, समझ में आ रही बातें। आप चाहें तो इसको इधर ले जाएं, है ना, डी एक्स का value under root one minus x square d t, बात एक ही है, वो कट जाना ना, बात एक ही है, आप चाहें तो इधर ले जाएं, then D x का वैल्यू ये रख दें, बात एक ही है, उसने कट जाना है, फिर भी माइनस डी टी का ही आपका रहेगा। ठीक है स्टूडेंट, तो देखिए यहाँ पे आ जाओ, I equal to, I equal to, अब एक्स, एक्स जगह क्या रखें, एक्स की जगह यहाँ पे आप चेंज करके देखिए, एक्स को कॉस को तो ले जाएंगे तो एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, कॉस टी। ठीक है, ये वैल्यू आप पुट कर दें यहाँ पे, तो यहाँ पे तो आ जाएगा स्टूडेंट आपका कॉस टी। ठीक है, कॉस इनवर्स एक्स जगह, कॉस इनवर्स एक्स जगह क्या रखना है आपने, टी रखना है, और d x upon under root one minus square की जगह क्या रखना है आपने, माइनस का क्या रखना है स्टूडेंट, डी टी रखना है, क्या रखना है, माइनस का डी टी। समझ में आ रहा है स्टूडेंट, कोई दिक्कत नहीं है, इंटीग्रल का साइन लगा लो, समझ में आ गई बातें। अब यहाँ पे स्टूडेंट आपने क्या करना है, माइनस को तो सबसे पहले बाहर ले लो और टी को फर्स्ट फंक्शन मानना है और कॉस टी को सेकंड फंक्शन। ठीक है, क्योंकि टी का डेरिवेटिव सिंपल क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, आपको मालूम होना चाहिए। ठीक है, तो Integration by parts वही लगा रहे हैं हम, इंटीग्रेशन by parts, यानी कि जब दो फंक्शन हो प्रोडक्ट में तो उनका हम कैसे करते हैं ना, Integration by parts. तो फॉर्मूला आपको मालूम होना चाहिए पिछली वीडियो में, अभी भी मैं अप्लाई करके बता रहा हूँ कि कैसे लगता है, ठीक है। पहला फंक्शन आएगा, माइनस को बाहर छोड़ दो, पहला फंक्शन यानी कि टी होगा, इंटीग्रेशन होगा किसका, कॉस टी का, सही बात है। फिर माइनस होगा, डेरिवेटिव होगा किसका, d upon d t, first function यानी कि टी का, फिर इंटीग्रल होगा सेम कॉस टी का, ठीक है स्टूडेंट। और फिर इस पूरे का भी क्या करेंगे आप, इंटीग्रल करना है, इस पूरे का भी इंटीग्रल करना है, और ये ब्रैकेट लगा दिया, ठीक है जी, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक। अब फॉर्मूले आपको मालूम होने चाहिए, कॉस टी का इंटीग्रल क्या होता है, sine t student, minus t का डेरिवेटिव क्या होगा, विथ रिस्पेक्ट टू टी चल रहा है तो वन हो जाएगा सिंपल, कॉस टी का इंटीग्रल क्या होगा, साइन टी हो जाएगा, और ये डी टी रहेगा ना, क्योंकि अभी इंटीग्रल बाहर से भी तो है स्टूडेंट, यहाँ तक समझ में आ गया होगा, है ना। अंदर कीजिए स्टूडेंट, माइनस माइनस अभी रहने दो बाहर, साइन टी ये है t sine t minus one into वही करोगे सेम आएगा, और साइन टी का इंटीग्रल क्या होता है student, minus cos t, minus minus क्या हो जाएगा प्लस कॉस टी, ठीक है, और प्लस सी क्या ऐड कर देना, इंटीग्रेशन कांस्टेंट, ठीक है स्टूडेंट। यहाँ तक कोई समस्या नहीं, आप चाहें तो माइनस को कहाँ ले जाएं, अंदर ले जाएं, ठीक है, इंडिविजुअल को दे दें। तो स्टूडेंट आपके पास फाइनल बच गया, देखते रहिए ध्यान से, I इक्वल टू माइनस का टी, क्या बचा स्टूडेंट आपके पास यहाँ पे माइनस का टी और साइन टी दिख रहा है आपको, और फिर माइनस का कॉस टी, ठीक है, माइनस टी साइन टी और माइनस का कॉस टी, ठीक है, और प्लस क्या रख देंगे सी। अब स्टूडेंट आपको टी की वैल्यू रखनी है, तो जहाँ पे टी होगा वहां पे तो आप ये रख देंगे कॉस इनवर्स एक्स, ठीक है, और जहाँ पे कॉस टी होगा वहां पे क्या रख देंगे, एक्स रख देंगे। अब समस्या किसकी है, समस्या है भाई इसकी साइन टी की। साइन टी आपको पता है, आपको मैं कई बार पीछे बता चुका हूं, देखिए यहाँ पे फिर से बता रहा हूँ कि भाई आपको ये जनरल फॉर्मूला पता ही है क्लास टेन से, sine square theta plus cos square theta क्या होता है स्टूडेंट, वन होता है। अब साइन स्क्वायर थीटा क्या हो जाएगा, कॉस को तो ले जाओ तो one minus cos square theta, ठीक है। ऐसे हम किसको भी ले जा सकते हैं उधर, ऐसे हम किसको भी ले जा सकते हैं स्टूडेंट, साइन को भी ले जा सकते हैं उधर, ठीक है। तो यहाँ से देखिए कॉस स्क्वायर थीटा कितना हो जाएगा फिर one minus sine square theta हो जाएगा स्टूडेंट। तो स्क्वायर का क्या लग जाएगा, इस पे रूट लग जाएगा, स्क्वायर का रूट लग जाएगा, ठीक है। यानी कि कॉस थीटा कितना हो जाएगा, under root one minus sine square theta, ठीक है। तो ऐसे ही हम यहाँ पे क्या किया हुआ स्टूडेंट, साइन थीटा निकाल रखा, साइन थीटा की जगह रख देंगे under root one minus cos square theta, same cos को तो ले जाएंगे माइनस कर देंगे स्क्वायर का रूट, तो साइन थीटा की जगह ये रख देंगे, ठीक है जी। तो साइन टी की जगह क्या रख देंगे स्टूडेंट आप, साइन टी की जगह रख दीजिए आप under root one minus cos square t, ठीक है, और माइनस का कॉस टी और प्लस का क्या स्टूडेंट सी। अब रख दीजिए वैल्यू कि आपने क्या लिया था, लेट किया था कि कि कॉस इनवर्स एक्स की जगह क्या था, टी था, याद होगा आपको, तो टी की जगह ये रख देंगे और एक्स कॉस टी उधर हो गया था, पीछे से देख ले सकते हैं आप, यही तो क्या था हमने यहाँ पे देखिए, ये तो क्या था, ठीक है ना, इसी को मैंने यहाँ पे आपकी सुविधा के लिए उतार दिया, ठीक है। अब यहाँ पे वैल्यू रख दो टी, टी की जगह क्या रखेंगे, कॉस इनवर्स एक्स, तो यहाँ पे आ जाएगा cos inverse x under root one minus cos t की जगह क्या रखेंगे स्टूडेंट, एक्स, तो एक्स स्क्वायर हो गया, माइनस कॉस टी की जगह क्या रखेंगे आप, एक्स रख देंगे और प्लस सी, ठीक है स्टूडेंट। थोड़ा सा एक लाइन आप और कर सकते हैं, इसको आगे कर दो, under root one minus x square को, ठीक है जी, और कॉस इनवर्स एक्स यहीं पे है और माइनस एक्स प्लस सी, यही आपका फाइनल आंसर, ठीक है। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन बिल्कुल समझ में आ गया होगा, ठीक है स्टूडेंट। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यानी कि क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, एक्स सेक स्क्वायर एक्स, इसका इंटीग्रल निकालना है, ठीक है स्टूडेंट, इंटीग्रल इसका फाइंड करना है। अब ध्यान दीजिए स्टूडेंट, इसमें हम फर्स्ट फंक्शन किसको मानेंगे और सेकंड फंक्शन किसको मानेंगे, तो बिल्कुल सही है जैसा है बिल्कुल वैसे ही स्टूडेंट ये हंड्रेड परसेंट सही है, ठीक है भाई। एक्स को क्या मानेंगे आप, पहला फंक्शन, और सेक स्क्वायर को क्या मानेंगे स्टूडेंट, सेकंड फंक्शन, ठीक है, डन। तो देखिए Integration by parts formula आपको मालूम है, एक्स आएगा पहले, फिर इंटीग्रल किसका हो जाएगा, सेक स्क्वायर एक्स का, सिंपल, फिर डेरिवेटिव किसका होगा विथ रेस्पेक्ट टू एक्स के, एक्स का ही होगा फर्स्ट फंक्शन का, फिर integral same sec square x का, और फिर इसको भी क्या कर देंगे स्टूडेंट, क्लोज कर देंगे और विथ रेस्पेक्ट टू एक्स लिख देंगे, ठीक है। देखिए एक्स सेक स्क्वायर एक्स का क्या हो जाएगा, टेन एक्स हो जाएगा, ठीक है। फॉर्मूला मालूम होना चाहिए, इंटीग्रेशन सेक स्क्वायर एक्स का क्या होता है स्टूडेंट, टेन एक्स होता है। यहाँ पे ध्यान रखना जब फॉर्मूला होता है ना स्टूडेंट, ये पूरा ये इंटीग्रल होता है ना, अभी आपको पीछे ही बताया था, ठीक है। इंटीग्रल डेरिवेटिव एक्स का कितना होगा, वन होगा, और सेक स्क्वायर एक्स का ही बता रहे हैं टेन एक्स है, ठीक है, विथ रेस्पेक्ट टू एक्स। और स्टूडेंट टेन एक्स के इंटू वन से करोगे तो टेन एक्स ही आएगा, और टेन एक्स का आप इंटीग्रल करेंगे तो कितना होता है, लॉग सेक एक्स होता है स्टूडेंट, क्या होता है, लॉग सेक एक्स हो जाएगा, क्लियर। आप चाहे तो ऐसे लगा दें इस पे, और प्लस सी क्या आएगा स्टूडेंट आपका इंटीग्रेशन कॉन्स्टेंट आएगा, ठीक है। अब थोड़ा सा इसको स्टूडेंट चेंज कर लेते हैं, हल्का सा देखिए एक्स टेन एक्स, ठीक है जी, इसको हल्का सा चेंज क्या कर रहे हैं भाई, आपको पता है सेक किसका रेसिप्रोकल होता है स्टूडेंट, कॉस का, किसका होता है, कॉस का, तो इसको लिख देंगे student one upon cos x लिख दीजिए, ठीक है। वैसे तो ठीक है आंसर, लेकिन थोड़ा सा आंसर शीट के अकॉर्डिंग चलिए भाई ये बना रहा आंसर, तो इसको हम बना ही देना कि सेक एक्स का वन अपॉन कॉस एक्स आ रहा है, एक्स टेन एक्स। स्टूडेंट आपको या तो लॉग एम अपॉन एन लगा दो, क्या लगा दो, एम अपॉन एन, या इस कॉस को ऊपर ले जाओ, क्या लगा दो, कॉस को ऊपर ले जाओ, तो कॉस एक्स ऊपर गया तो क्या हो जाएगा, ये माइनस वन हो जाएगा, इनवर्स मत करना, कॉस एक्स की होल पावर माइनस वन हो जाएगा, ठीक है जी, और प्लस सी। अब आपको स्टूडेंट कई बार हमने फॉर्मूला एक बता रखा है, लॉग एम की पावर एन का क्या होता है, एन लॉग एम हो जाता है, ठीक है। लॉगरिथम में ये डेरिवेटिव जिस समय पढ़ाया था उस समय भी ये फॉर्मूला मैंने बताया था, ठीक है। तो स्टूडेंट एन लॉग एम, तो लॉग एम की पावर एन, एन मतलब माइनस वन, तो कहाँ जाता है एन, आगे, माइनस वन आगे आ जाएगा तो minus minus plus log cos x, ठीक है, वन लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है स्टूडेंट। आई बस में यही आपका फाइनल आंसर है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
चलिए बढ़ते हैं स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर आपका है थर्टीन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन नोट करते हैं। ये आपके पास स्टूडेंट टेन इनवर्स एक्स, इसका इंटीग्रेशन निकालना है, ठीक है जी। तो आप लेट कर लेंगे, मैंने कहा I इक्वल टू, ठीक है, इंटीग्रल का साइन खुद बनाइए, tan inverse x with respect to x, ठीक है। अब ध्यान देना स्टूडेंट, टेन इनवर्स एक्स का हमारे पास क्या नहीं होता है, इंटीग्रेशन नहीं मालूम है, ठीक है। मैंने बोला था कि हमारे पास किस किस के इंटीग्रेशन नहीं होते हैं पिछली वीडियो में भी, कि जो लॉग लॉगरिथम फंक्शन होते हैं, यानी कि लॉग एक्स के हमारे पास इंटीग्रल नहीं होते हैं, ठीक है, लॉग एक्स का इंटीग्रेशन नहीं होता है। ऐसी इनवर्स वाला जैसे कि sine inverse x, cos inverse x, ठीक है, टेन इनवर्स एक्स, इनका इंटीग्रेशन भी नहीं है, लिखा ही नहीं रही है, ठीक है, है ही नहीं, ठीक है। तो इस कंडीशन में भी हम क्या करेंगे, Integration by parts ही करेंगे, लेकिन उसके लिए कितने फंक्शन होने जरूरी है, दो फंक्शन होने जरूरी है। तो दूसरा फंक्शन हम वन लिख दें, कोई फर्क तो नहीं पड़ा इससे भाई, इसके इंटू वन से यही आ जाएगा। तो ये पहला फंक्शन और ये दूसरा, पहला फंक्शन इसको मान लो, क्यों, क्योंकि आपको पता है जो Integration by parts है, जो फॉर्मूला लिखा रखा है स्टूडेंट, वहां पे पहले फंक्शन का क्या करना पड़ता है आपको पीछे बताया था मैंने कि पहले फंक्शन का क्या होता है, एफ एक्स का डेरिवेटिव होता है ना, डी अपॉन डी एक्स, ठीक है। तो डेरिवेटिव तो हमको मालूम है टेन इनवर्स एक्स का, कोई दिक्कत नहीं, इसको लगा देंगे, ठीक है। तो देखिए पहला फंक्शन क्या आएगा, टेन इनवर्स एक्स इंटीग्रेशन किसका होगा, वन डी एक्स, या सिंपल आप डी एक्स भी लिख दें कोई प्रॉब्लम नहीं, माइनस डेरिवेटिव किसका होगा स्टूडेंट, टेन इनवर्स एक्स का, फिर इंटीग्रल वन का वन डी एक्स, और फिर इस पूरे का भी क्या होता है हमने का इंटीग्रल होता है, ठीक है जी। समझ में आ गया, फॉर्मूला अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। तो टेन इनवर्स एक्स और वन डी एक्स का क्या होता है, सिंपली एक्स होता है, माइनस टेन इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव होता है one upon one plus x square derivative, इसलिए आपको जो चैप्टर फाइव पढ़ा रखा ना स्टूडेंट डेरिवेटिव का, वो भी पता होना चाहिए। वन डी एक्स का एक्स हो गया और पीछे से डी एक्स, कोई प्रॉब्लम यहाँ तक नहीं होनी चाहिए स्टूडेंट, आई होप, ठीक है, समझ में आ गई बात है। अब देखिए स्टूडेंट यहाँ से आप इसको ना, इसकी तो कोई दिक्कत नहीं तो हो गया, इसका थोड़ा प्रॉब्लम है, इसको टी ले लेते हैं ना, लेट कर लेते हैं, लेट कि भाई वन प्लस एक्स स्क्वायर को क्या ले लेते हैं स्टूडेंट, टी ले लेते हैं ना। अब derivative with respect to x one का जीरो कांस्टेंट का एक्स स्क्वायर का टू एक्स इधर d t upon d x, ठीक है स्टूडेंट। तो इधर ले जाओ डी एक्स को, x d x equal to क्या आ गया है, डी टी अपॉन टू, ठीक है। आप चाहें तो एक्स को भी ले आए यहाँ, तो जब डी एक्स का वैल्यू रखोगे d t upon two x तो एक्स एक्स क्या हो जाएगा कैंसिल, तो मैं सीधा इस एक्स डी एक्स की जगह क्या रख दूंगा, डी टी अपॉन टू रख दूंगा, बात एक ही है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इसको आगे पीछे कर दो, एक्स को आगे लिख दो, x tan inverse x minus student, ठीक है, वन अपॉन इसकी जगह क्या बोला हमने, टी रिप्लेस यानी कि सब्सटीट्यूट करने के लिए बोला, एक्स डी एक्स जगह क्या रख देंगे student, d t upon two रख देंगे। अब टू तो कहाँ जाएगा, बाहर आ जाएगा, ठीक है जी। और वन अपॉन टी का आपको वन अपॉन टू तो बाहर आ गया, और वन अपॉन टी यानी कि वन अपॉन एक्स का आपको पता होना चाहिए इंटीग्रेशन, कई बार बता रखा वन अपॉन एक्स का लॉग एक्स होता है, ठीक है। आई बात समझ में student, tan inverse x minus one upon two, one upon x का होता है लॉग एक्स, एक्स मतलब टी, और प्लस सी क्या आ रहा, इंटीग्रेशन कांस्टेंट चलता रहेगा। तो student x tan inverse x Minus one by two log t. अब टी का वैल्यू स्टूडेंट रख दीजिए आप ये वन प्लस एक्स स्क्वायर, ठीक है, यहाँ पे वन प्लस एक्स स्क्वायर, ठीक है, प्लस सी, एंड यही आपका स्टूडेंट क्या है, फाइनल आंसर है। तो आई होप आपको बिल्कुल हंड्रेड परसेंट समझ में आ रहा होगा। चलिए बढ़ते स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन नोट कर रहा हूं मैं, एक्स फिर है लॉग एक्स का होल स्क्वायर, ठीक है, इसका इंटीग्रेशन आपको निकालना है। क्या स्टूडेंट, एक्स लॉग एक्स का होल स्क्वायर। अब देखिए लॉग वाले फंक्शन का भी स्टूडेंट हमको क्या मालूम नहीं होता, लॉग वाले फंक्शन का भी हमको इंटीग्रेशन नहीं मालूम, तो लॉग वाले को भी पहला फंक्शन मानना पड़ता है। तो लॉग एक्स को आगे लिख दीजिए, ठीक है, और एक्स को पीछे लिख दीजिए, कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं है। अब ये पहला फंक्शन और ये दूसरा फंक्शन, तो फॉर्मूले में आप पुट कर देंगे, पहले पहला फंक्शन लिखिए, ठीक है जी, फिर इंटीग्रेशन किसका होगा, एक्स का, फिर माइनस डेरिवेटिव किसका होगा स्टूडेंट, आपका फर्स्ट फंक्शन का, यानी कि लॉग एक्स स्क्वायर का, फिर इंटीग्रेशन होगा एक्स का, ठीक है जी, कोई दिक्कत। और फिर इस पूरे का भी क्या होता है आपको मालूम होना चाहिए, इंटीग्रेशन होता है। अब स्टूडेंट आपको बिल्कुल यहाँ से तो सिंपल है, एक्स का इंटीग्रल कौन सा फॉर्म लगेगा, एक्स की पावर एन वाला, ये तो लगेगा यहाँ पे एन, एन की जगह कौन है यहाँ पे वन है, तो आपको मालूम होना चाहिए एक्स की power n plus one upon n plus one, भाई इंटीग्रेशन का ये पहला फॉर्मूला है, ठीक है। तो एक्स की पावर एन वन है तो क्या हो जाएगा, one plus one two, one plus one two, x की पावर टू अपॉन टू हो जाएगा इसका, ठीक है। इधर लिख देते हैं इसको, क्या बचा आपके पास, हमने कहा लॉग एक्स का होल स्क्वायर तो है ही, इधर एक्स का इंटीग्रल क्या बचा, एक्स स्क्वायर अपॉन टू हो जाएगा, माइनस इंटीग्रल। अब derivative student, derivative log x का होल स्क्वायर है, लॉग एक्स को पहले क्या सोच लो, एक्स सोच लो। अब एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव एक्स की पावर एन वाला फॉर्मूला, अगर हम डेरिवेटिव की बात करें स्टूडेंट, ठीक है, डेरिवेटिव है ना, ये फॉर्मूला बता रखा ना आपको, d upon d x x to the power n का डेरिवेटिव एन एक्स की पावर एन माइनस वन, ठीक है, बता रखा है स्टूडेंट आपको, यस। अब एन, एन की जगह कौन है, टू, तो यहाँ टू आ जाएगा और एक्स की power two minus one, one ही आया, यानी कि टू एक्स आ जाएगा इसका, क्या आ जाएगा टू एक्स, तो ये हो जाएगा टू एक्स, एक्स जगह कौन है, लॉग एक्स। लेकिन स्टूडेंट लॉग एक्स का क्या होगा, फर्दर डेरिवेटिव होगा, क्योंकि एक्चुअली वो एक्स नहीं है, एक्स थोड़ी ना है, तो लॉग एक्स इसका स्क्वायर का टू लॉग एक्स, लेकिन इसका डेरिवेटिव होगा, फिर लॉग एक्स का डेरिवेटिव क्या होगा, वन अपॉन एक्स हो जाएगा, ठीक है स्टूडेंट। और यहाँ पे देखिए इधर आपका एक्स का भी बताया इंटीग्रल, यहाँ पे लिखा था एक्स स्क्वायर अपॉन टू, क्या लिख देंगे student, x square upon two, और अभी इंटीग्रल अभी बाकी है, ठीक है। यहाँ से स्टूडेंट टू से टू आप कैंसिल कर दीजिए, एक एक्स से एक एक्स भी कैंसिल कर दीजिए। देखिए लॉग एक्स का होल स्क्वायर और ये एक्स स्क्वायर अपॉन टू कहाँ लिख दो, आगे लिख दो, ठीक है, है ना, कोई प्रॉब्लम नहीं आता। माइनस एक एक्स एक्स कट गया तो लॉग एक्स इंटू क्या बचा, एक्स बचा, यही तो बचा है, कट गया तो है ना, विद रिस्पेक्ट टू एक्स। अब यहाँ पे स्टूडेंट फर्दर क्या बन गया आपका, दोबारा से यहाँ पे दो फंक्शन वाला फॉर्मूला लग जाएगा ना, वही Integration by parts, दोबारा से लग जाएगा फॉर्मूला, क्योंकि दोबारा से हमको यहाँ पे दो फंक्शन प्रोडक्ट में दिखाई देने हैं। तो अब फॉर्मूला लगेगा, पहले ब्रैकेट लगा दो क्योंकि बाहर क्या है माइनस, साइन क्या होंगे चेंज होंगे, ठीक है स्टूडेंट। तो लॉग एक्स इंटीग्रेशन होगा एक्स का, ठीक है जी, माइनस लॉग एक्स को ही मानना है पहला, क्योंकि उसका हमको डेरिवेटिव मालूम है, इंटीग्रेशन नहीं मालूम, इसलिए उसको दूसरा फंक्शन मत माना करो, ठीक है। इंटीग्रेशन होगा, फिर ब्रैकेट के अंदर क्या होगा स्टूडेंट, डेरिवेटिव होगा किसका, लॉग एक्स का, फिर इंटीग्रल होगा सेम एक्स का, ठीक है जी, और ये डी एक्स। समझ में आ गया स्टूडेंट, कोई दिक्कत नहीं है। एक्स स्क्वायर अपॉन टू, फिर ब्रैकेट में लॉग एक्स का होल स्क्वायर माइनस स्टूडेंट, यहाँ पे अंदर देखिए लॉग एक्स ऐसे रहेगा। अभी एक्स का आपको क्या बताया था, integral x square upon two बताया था, समझ में आ रही होंगी बातें। माइनस अंदर देखिए स्टूडेंट, यहाँ पे अंदर क्या क्या होगा, लॉग एक्स का derivative one upon x, x का कितना होगा, एक्स स्क्वायर अपॉन टू हो जाएगा, और ये डी एक्स आपका होगा और ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया। X square upon two log x का होल स्क्वायर माइनस, हाँ ये देखिए स्टूडेंट अंदर ले जाओ ना इसको, x square upon two log x लिख दो इसको, है ना, आगे पीछे माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, वन अपॉन टू को कहाँ कर लो बाहर, एक एक्स एक्स कट गया तो सिंपल एक्स बचा, क्या बचा, एक्स बचा, ये तो बचा भाई, ठीक है। अब एक्स का फिर से वही लिख देंगे एक्स स्क्वायर अपॉन टू, तो देखिए student x square log x का whole square minus x square upon two log x plus one upon two, तो वहीं पे एक्स का भी बताया एक्स स्क्वायर अपॉन टू, जगह जगह लिख दिया ना एक्स का, ये देखिए, तो प्लस सी क्या आएगा, इंटीग्रेशन कांस्टेंट आएगा, आपको मालूम होना चाहिए। तो x square upon two final लिख देते हैं लॉग एक्स का whole square minus x square upon two, फिर लॉग एक्स है स्टूडेंट और प्लस है x square upon two, two जो कितना हो गया, फोर हो गया, और प्लस सी क्या आ गया, ये एक इंटीग्रेशन कांस्टेंट। तो स्टूडेंट यही क्या इसका फाइनल आंसर है। आई होप आपको ये क्वेश्चन भी बिल्कुल समझ में आ गया होगा। कॉपी पेन जरूर निकालें और बार बार मेरे साथ इन क्वेश्चनों को रिपीट करते रहें, ठीक है, तभी आपको ज़्यादा समझ में आएंगे, ठीक है। बढ़ता हूँ स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन नोट करते हैं, एनसीईआरटी बुक से ले रहे हैं, ठीक है। Question x square plus one, फिर है लॉग एक्स, ठीक है स्टूडेंट। तो यहाँ पे फर्दर वही प्रॉब्लम है लॉग की, तो लॉग का मैंने कहा इंटीग्रेशन नहीं मालूम, तो लॉग को क्या माना करो, फर्स्ट फंक्शन, और इसको सेकंड मान लेंगे, किसको, एक्स स्क्वायर प्लस वन को। समझ में आ गया स्टूडेंट, ये फर्स्ट फंक्शन और ये सेकंड फंक्शन, यानी कि एफ ऑफ एक्स और जी ऑफ एक्स, ठीक है, एफ एक्स जी एक्स। तो फॉर्मूला वही, पहला फंक्शन इंटीग्रेशन किसका होगा, सेकंड फंक्शन यानी कि एक्स स्क्वायर प्लस वन का, फिर माइनस होगा इंटीग्रेशन ब्रैकेट के अंदर क्या होगा, डेरिवेटिव ऑफ लॉग एक्स का, फिर इंटीग्रेशन किसका होगा student, x square plus one का, ठीक है जी, विथ रेस्पेक्ट टू एक्स, और फिर बाहर से क्या हो जाएगा, डी एक्स हो जाएगा। समझ में आ गया ना, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब देखिए स्टूडेंट लॉग एक्स, ये एक्स स्क्वायर का अब सीधा अंदर अंदर क्यों ले जा रहे हो, लाइन क्यों बढ़ा रहे हो कि इसका स्क्वायर है, सीधा आपको पता है एक्स स्क्वायर का क्या हो जाएगा भाई, एक्स की पावर थ्री अपॉन थ्री हो जाएगा, पता ना कौन सा फॉर्मूला, एक्स की पावर एन वाला जो अभी पीछे आपको बताया। थ्री है यहाँ पे कितना आपका, यहाँ पे देखिए स्टूडेंट यहाँ पे टू है, तो क्या हो जाएगा two plus one three upon two plus one three, ठीक है, समझ में आ गया बात है, कोई दिक्कत नहीं है। और वन डी एक्स का आपको मालूम होना चाहिए एक्स होता है ना, क्या होता है, एक्स होता है, माइनस लॉग एक्स का क्या है student, derivative one upon x होता है।
इंटीग्रेशन सेम वही है, एक्स की पावर थ्री अपॉन थ्री और प्लस क्या आ जाएगा, वन डी एक्स का एक्स आ जाएगा, और ये डी एक्स पीछे वाला है, ध्यान रखना। Clear student, one upon x की पहले आप अंदर मल्टीप्लाई कर दें, इसको लिख दीजिए, इसको बल्कि आगे कर दो, लॉग एक्स को कहाँ कर दो स्टूडेंट, पीछे कर दो, थोड़ा अच्छा दिखने के लिए प्रॉपर, ठीक है। तो इसको आगे और इसको पीछे कर रहा हूं मैं, ठीक है। तो एक्स क्यूब अपॉन कितना, थ्री प्लस एक्स आगे और लॉग एक्स को कहाँ कर दिया मैंने कहा, पीछे कर दिया, ठीक है स्टूडेंट। माइनस, ध्यान दीजिए स्टूडेंट, इस एक्स को अंदर ले जाओ तो यहाँ अंदर जाएगा तो एक पावर से एक पावर क्या हो जाएगा कैंसिल, तो आपका कितना पावर बचा, एक्स की पावर टू अपॉन थ्री बचा, प्लस यहाँ ले जाएंगे तो इसके अपॉन में मतलब इंटू होगा ना, यहाँ इसके इंटू इससे होगी तो एक एक्स एक्स, यहाँ टू पावर बचेगी, इसके साथ होगा तो एक्स एक्स कैंसिल, कितना बचा सिंपल वन बचेगा, ठीक है, विथ रेस्पेक्ट टू एक्स। अब फिर से क्या कर देंगे स्टूडेंट, इंटीग्रल कीजिएगा एक्स की power three upon three x, ये तो ऐसी है ना, इसको ऐसी ही उतार देंगे एज इट इज. यहाँ पे स्टूडेंट ध्यान दीजिए एक्स की पावर टू है ना, तो एक्स की ये वन अपॉन थ्री तो क्या है कांस्टेंट है, बल्कि पहले अंदर ले जाओ ना, कंफ्यूज मत हो, थ्री को बाहर कर दो, वन अपॉन थ्री किसका कर रहे हैं, एक्स की पावर थ्री का इंटीग्रल, और माइनस प्लस माइनस होगा वन डी एक्स का इंटीग्रल, ठीक है जी। यहाँ तक समझ में आ गया होगा। तो एक्स की power three upon three plus x, फिर हो जाएगा आपका log x minus one upon three x की पावर थ्री का क्या हो जाएगा, एक्स की पावर फोर अपॉन फोर हो जाएगा, वन डी एक्स का एक्स और प्लस सी क्या आएगा स्टूडेंट आपका इंटीग्रेशन कांस्टेंट आएगा, ठीक है स्टूडेंट। आई होप आपको मेरी बातें बिल्कुल समझ में आ रही होंगी, ठीक है। ये समझ में आ गया ना, एक्स की पावर सॉरी एक्स की पावर टू का ना, एक्स की पावर टू था ये, हाँ सॉरी गलती से हो गया, ठीक है, टू था तो ये हो जाएगा थ्री अपॉन थ्री हो जाएगा स्टूडेंट, क्या हो जाएगा थ्री अपॉन थ्री हो जाएगा, बाकी ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। तो एक्स की power three upon three plus x और ये हो गया लॉग एक्स माइनस ये हो गया स्टूडेंट आपका एक्स क्यूब का इंटू वन से करोगे एक्स एक्स क्यूब ही आ जाएगा, ठीक है, और नीचे थ्री थ्री जा कितना जाएगा नाइन और माइनस एक्स प्लस सी, ये आपका स्टूडेंट क्या फाइनल आंसर हो गया, ठीक है। तो आई होप स्टूडेंट आपको ये पांचों के पांचों क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे परफेक्ट तरीके, ठीक है। तो इनको आप दोबारा से भी कर सकते हैं, ठीक है, एक बार खुद करके, ठीक है स्टूडेंट। तो यहाँ पे मैंने आपको कितने क्वेश्चन बताए, इलेवन टू फिफ्टीन क्वेश्चन बताए इस वीडियो में, ठीक है। Thank you so much for watching this video.